तो Hello dosto, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ जियो का तीन सौ पंचानवे रुपये वाले प्लान के बारे में और पंद्रह सौ उनसठ रुपये वाले प्लान के बारे में। कि चलिए सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। और मैं आपको बता दूं, अगर आप इस प्लान के बारे में जानना चाहते हो तो आपके मन में ये भी डाउट आता होगा कि recharge करने के बाद कहीं जो जियो का 5G unlimited offer है उसे बंद कर दिया गया तो क्या जो आपने recharge किया था वो आपका अनलिमिटेड डाटा नहीं चलेगा या चलेगा। आज की इस video में सब कुछ आपको बताने वाला हूँ, बस आपको video को पूरा देखना है। तो सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन करिएगा, यहाँ पर आपको माई जियो ऐप डाउनलोड कर लेना है। मैं इसका लिंक video को डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ पर भी क्लिक करके आप डायरेक्ट डाउनलोड कर पाओगे, और नहीं तो प्ले स्टोर पर सर्च करके इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, माई जियो ऐप करके। और इसके बाद जब आप इसे फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके ओपन करोगे तो आप अपने जियो नंबर से इसमें लॉगिन कर लीजिएगा। जैसे जियो नंबर से लॉगिन कर लोगे O T P, O T P के थ्रू, तो आपके सामने जो माई जियो ऐप का होम पेज है इस तरीके से शो कर दिया जाएगा। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर शो कर दिया जाएगा नीचे, आप देख सकते हो, मैं आपको दिखा दूँगा। यहाँ पर आप जब आप लॉगिन करोगे तो यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर शो कर दिया जाएगा, जो भी आपका प्लान एक्टिव रहेगा उसके बारे में यहाँ पर दिखा दिया जाएगा। तो चलिए अब आपको बताते हैं जो जियो का तीन सौ पंचानवे रुपये वाला प्लान है और पंद्रह सौ उनसठ रुपये वाला प्लान है उसके बारे में full information देने वाला हूँ, बस video को पूरा देखते रहिए। तो नीचे एक recharge का ऑप्शन दिखेगा, recharge वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करते हो यहाँ पे, तो जैसे ही recharge वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने पॉपुलर जो प्लान है वो आ जाएंगे। तो आपको क्या करना है, ऊपर कई ऑप्शन यहाँ पर देखिए मिलेंगे, तो आपको एकदम लास्ट में इस तरीके से स्क्रॉल करके लास्ट में आ जाना है। जब आप लास्ट में आ जाओगे तो यहाँ पे एक वैल्यू का ऑप्शन देखने को मिलेगा, वैल्यू वाला। तो वैल्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही वैल्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर सबसे ऊपर पंद्रह सौ उनसठ का मिल जाएगा, तीन सौ पंचानवे का मिल जाएगा। ये दो प्लान ऐसे हैं कि जिसमें आपको अनलिमिटेड 5G data मिल रहा है यहाँ पे। तो चलिए प्लान के बारे में full information आपको जाननी चाहिए। तो जो तीन सौ पंचानवे रुपये वाला प्लान है, अगर आप इसे recharge करवाते हो तो आपको इसमें चौरासी दिन की वैलिडिटी मिल जाएगी, यानी कि जैसे ही recharge कराओगे ये आपका प्लान चौरासी दिन तक रहेगा और इसमें छः जी बी डाटा मिलेगा। ये जो छः जी बी डाटा मिलेगा ये रोज़ नहीं मिलेगा, बल्कि एक ही बार चौरासी दिन में एक ही बार छः जी बी मिलेगा। आप उसे एक दिन में ख़त्म कर दो या दो दिन में या पूरे चौरासी दिन में ख़त्म करो, वो आपके ऊपर है। अगर फोर जी पकड़ेगा तो ये सिक्स छः जी बी में से डाटा यूज़ होगा। अगर आप फाइव जी चलाओगे तो ये आपका जो फाइव जी है वो इसमें से छः जी बी में से यूज़ नहीं होगा, वो अनलिमिटेड फाइव जी चलेगा। ये आपका छः जी बी वैसे का वैसे ही रहेगा। जब फोर जी पकड़ेगा तभी ये छः छः जी बी डाटा यूज़ होगा। अगर फाइव जी पकड़ा है आपके फ़ोन में तो ये छः जी बी डाटा नहीं यूज होगा और ये फाइव जी अनलिमिटेड यूज होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं ये सिर्फ एक ही बार छः जी बी मिलेगा, रोज़ छः जी बी नहीं मिलेगा, बस एक बार आपको मिल जाएगा। आप एक दिन में ख़त्म कर दो फोर जी पकड़वा के या दो दिन में, वो आपके ऊपर है।
आप चलिए आपको बताते हैं, तीन सौ पंचानवे रुपये वाला प्लान करोगे चौरासी दिन आपको अनलिमिटेड फाइव जी यूज़ करने के लिए मिलेगा। और वहीं पर आपके मन में ये भी सवाल आता होगा कि अगर हम recharge करवा लिए और उसके बाद जो जियो का फाइव जी अनलिमिटेड ऑफ़र है उसे बंद कर दिया गया तो जो हमारा recharge है वो तो चला जाएगा, उसमें कोई भी हमें अनलिमिटेड फाइव जी नहीं मिलेगा, ना तो हम डाटा अनलिमिटेड यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, अगर जियो अपना जो अनलिमिटेड फाइव जी ऑफ़र है बंद भी कर देता है तो अगर आप पहले का recharge करवा चुके रहेंगे तो वो आपके लिए बंद नहीं होगा, सभी लोगों के लिए बंद हो जाएगा। जो आगे से recharge करवाएंगे उन लोगों के लिए वो ऑफ़र बंद हो जाएंगे, हो सकता है recharge महंगे कर दिए जाएं। लेकिन अगर आप पहले से ही recharge कर लिए हैं तो आपका यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा। जो आपका चौरासी दिन है वो चौरासी दिन अनलिमिटेड फाइव जी चलेगा। अगर आप पंद्रह सौ उनसठ रुपये वाला करवा लेते हो तो आपका तीन सौ छत्तीस दिन पूरा अगर फाइव जी पकड़ता है आपके एरिए में तो तीन सौ छत्तीस दिन आपका पूरा अनलिमिटेड फाइव जी चलेगा। यहाँ पर अगर बीच में जियो अपना ऑफ़र को चेंज कर देता है और अनलिमिटेड फाइव जी को यहाँ पर लिमिट लगा देता है तो आप में लिमिट नहीं लगेगी, क्योंकि आप पहले का ही recharge करवा चुके हो। तो अगर आप पहले का recharge करवा लोगे तो आप अनलिमिटेड फाइव जी डाटा यूज़ कर पाओगे। मैं आपको बता दूं, इससे पहले भी जो जियो का recharge काफ़ी सस्ता हुआ करता था तो वहाँ पर जियो ने अपने प्लान का recharge जो है वो recharge का प्राइस है उसे बढ़ा दिया, लेकिन जिन लोगों ने पहले का recharge कर लिया था वो वैसे के वैसे ही यूज़ कर रहे थे, उनमें मतलब कोई भी दिक्कत नहीं आई। जो लोगों ने उस टाइम एक साल का recharge करवाया था उनके लिए वो यूज़ कर रहे थे, लेकिन जब नया प्राइस आया तो वहाँ पर बढ़ गया था प्राइस। तो लेकिन प्रभाव किनको पड़ा, जो नए यूज़र्स हैं, जो नए में recharge करा करवाएंगे उन लोगों को प्रभाव पड़ेगा। अगर आप ये पंद्रह सौ उनसठ वाला recharge करवा लोगे तो आप तीन सौ छत्तीस दिन पूरा अनलिमिटेड फाइव जी यूज़ कर पाओगे। भले ही जियो बीच में सभी लोगों के लिए अनलिमिटेड बंद कर दे, लेकिन आपके लिए बंद नहीं होगा। दोनों में से कोई भी प्लान अगर आप करवाते हो, तीन सौ पंचानवे में आप चौरासी दिन अनलिमिटेड यूज़ करोगे और पंद्रह सौ उनसठ में तीन सौ छत्तीस दिन आप अनलिमिटेड डाटा यूज़ करोगे। यहाँ पर कोई भी लिमिट नहीं रहेगी और आपके लिए ये ऑफ़र बंद नहीं होगा जब तक तीन सौ छत्तीस दिन नहीं होता। अगर बीच में अगर बंद कर दिया जाता है, अगर जियो ये अनलिमिटेड बंद करता है तो आप घबराइएगा मत, आपके लिए बंद नहीं होगा, आप वैसे की वैसे ही यूज़ कर पाओगे। लेकिन ये जो चौबीस जी बी डाटा है, ये छः जी बी ये बस वन टाइम मिलेगा, एक ही बार, चाहे आप एक दिन में यूज़ करो या दस दिन में, वो आपके ऊपर है। फोर जी पकड़ेगा तभी ये डाटा यूज होगा, अगर फाइव जी पकड़ेगा तो ये डाटा यूज नहीं होगा। तो मैं आशा करता हूँ आपको पूरी अच्छी information मिली होगी इस video में। अगर आपको पूरी अच्छी information मिल गई है तो आप प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे एक नए video के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।